तो दोस्तो अगर आपने अभी तख हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लिजिगा और साथ में बेल आइकन को भी दबा देना ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तो आपके सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुँच तो दोस्तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं MI10 के ग्लोबल इस्टेबल अपडेट जो की शेडियूल उसका चेंज हो चुका है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ फॉल इंफॉर्मिशन की कौन-कौन से बैच सेकंड बैच वाले डवाइस को क जो है डिले देखने को मिलेगा आपके फोन में MI10 का ग्लोबल इस्टेबल अपडेट तो कब तक आपके फोन में आप आएगा तो पहले क्या था पहले आपको मिड अक्टूबर से रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका था लेकिन अब आपको एंड ऑफ अक्टूबर का देखने को मिलेगा है मैं टेन का ग्लोबल इस्टेबल अपडेट तो अब मैं आपको बताऊंगा कि सबसे पहले कौन-कौन से डवाइस को मिलेगा और उसके बाद किन-किन डवाइस को देखने को मिलेगा तो यहां पर मैं आपको एक न्यूस दिखा देता हूं जो कि यह जाते हैं वह मैं आपको दिखा देता हूं मी नोट 3 रेड्मी MI5S MI5S Plus Mi Max Mi Max Prime Mi Max 2 Mi Max 3 Redmi Note 5A Redmi Note 5A Prime इतने सारे डिवाइस जो की सेकेंड वेच वाले थे उनको end of October से rolling out होना शुरू हो जाएगा और mid November तक सभी को इन डिवाइस में सभी को देखने को मिलेगा Hamilton का Global Global Update जो की आपर देख सकतो और दोस्तो जो अब बात करें mid November से start होका rolling out और उन डिवाइस के नेम है Redmi Note 4, Redmi Note 4X, Qualcomm Edition वाला Redmi Note 4X, Redmi 4A, Redmi 5A, Redmi 5 अब दोस्तो बात करें इन सभी डिवाइस को सबसे पहले बिलना था तो इन सभी डिवाइस को आप सबसे लेट में मिलेगा MA10 का Global Stable Update जो की mid November से start होका और end of November तक इन सभी डिवाइस को मिलेगा और 3rd batch की बात करें तो 3rd batch में तो अभी बहुत टाइम है तो दोस्तो ये थे second batch जो की दो पार्ट में डिवाइट कर दिये गया है जो की first part, second part, first part को देखने को मिलेगा मिड नमंबर से रोलेंग आउट होना शुरू हो जाएगा तो इतने सारे डिवाइस है डिस्क्रिशन में लिंक दे दूंगा आप अच्छे से पढ़ सकते हो तो दोस्तो इतने सारे डिवाइस थे जो की अब लेट हो गया है तो आप बताईए आपका कुछ भी कॉशन है तो कुछ भी कॉशन है आपकी डिवाइस का कुछ भी कॉशन में हर का रिपलाई देता हूं तो दोस्तों फिर मिल तेगली नेक्स वीडियो में टेक क्यार बाई